Good morning everyone, आज इस वीडियो में हम class 7th का chapter 5th है line and angles उसकी exercise 5.2 का question number जो हमारा 4 है उसका हम second part इसमें explain करेंगे ठीक है तो आप लोग द्यांस देखना और पूरा वीडियो को देखना तो हम पहले इसमें diagram draw करते हैं, diagram बहुत important होता है ठीक है बिना diagram के आप लोग कोशन नहीं कर सकते हैं यह वाले तो यह दो line ने parallel दे रखिया हम लोगों को, ठीक है तो line ने parallel है हमारे पास, इनका नाम भी दे रखा नोने और यह line हमारी क्या है, यह A है और यह B है और यहां से देखो, transversal आ रहे हैं, दो transversal हमारे पास ठीक है, इसका नाम L है, इसका नाम M है यह जो angle हमारा दे रखा है, यह हमारे 100 degree दे रखा है यहां पर यह हमारा unknown X है, और यह भी 80 degree दे रखा है, ठीक है यह जो question है, बहुत easy question है, आप इसको बहुत सारे तरीकों से कर सकते हैं बहुत सारे method हैं हमारे पास, मैं इसको एकी step में कर दूँगा अगर आपको property पता हो, तो यह angle में निकालना है, तो यह angle इसकी मदद से निकल जाएगा यह क्या है, corresponding angle कहलाएंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, सीजी सी बात है, आप लिसकते हैं यह पर 100 degree equal to angle X और यहाँ पर लिसकते हैं आप corresponding angles, खतम कहानी, यह आपका answer आ गया, खतम कहानी, पहले step में हो गया और यह इसकी मदद से आप करना है, तो इसकी मदद से कर सकते हैं, मगर वो लेंदी जाएगा, ठीक है, तो जब answer आई गया, पहले step में ही तो कोई problem नहीं है, ठीक है, तो इतना ही इसका answer है, ठीक है, करने को आप और भी लेंदी कर सकते हैं, उसका कोई benefit नहीं हो पाएगा, आप लोगो, तो आप लोग ध्यान से देखिए, यही इसका answer था, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक करें, शेयर करें, और चैनल को सब्स्ट्राइब करने के लिए, लास्ट में सर्कूल आइकन आता है, आप लिक करके चैनल को सब्स्ट्राइब करते हैं, ठीक है, और इसमे चैनल में बहुत सारी लिस्ट मेंने बना रखी है, उसमें आपके चैप्टर-वाइस, एकस्स, चैप्टर-वाइस कोश्टन सारे इसमें करके हैं, आप लोग प्लेलिस्ट कोल के, चैप्र खोल के, इस्त्रॉल करके, अपनी जोन सारी कोश्टन आपको नही आता, तो आप उसको देख सकते हैं ठीक है तो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स वीडियो के साथ तब तक लिए बाइबाइबाइब स्यों गें टेक केर